खंड खंड विखंड है, हाथ में श्रीखंड है, नाम Goras Prachand है। आपके बीच में भरतपुर से आ रहे हैं, ताली बजा कर के स्वागत कीजिए। कोटा से हमारे बीच में आए हैं Goras Prachand.
आए हैं तो काटेंगे,
एक रात तुम्हारी बस्ती में।
आए हैं तो काटेंगे एक रात तुम्हारी बस्ती में, सुन लोगे तो कह देंगे दो बात तुम्हारी बस्ती में।
वाह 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 वाह।
आए हैं तो काटेंगे
दो रात तुम्हारी बस्ती में।
एक रात तुम्हारी बस्ती।
भाई एक मेरी एक ही नहीं।
आए हैं तो काटेंगे एक रात तुम्हारी बस्ती में, सुन लोगे तो कह देंगे दो बात तुम्हारी बस्ती में। राधे मोहन की राजधानी,
हम्म
राधे मोहन की राजधानी, कह देंगे, अरे कर देंगे कविताओं की बरसात तुम्हारी बस्ती में, कर देंगे कविताओं की बरसात तुम्हारी बस्ती।
हम्म बरसात तुम्हारी, बरसात तुम्हारी बस्ती में।
बहुत बहुत धन्यवाद। चार पंक्तियां और कह देता हूँ जी, हास्य का माहौल निपटाए ना, मुझे हास्य वास्य तो नहीं आता, पर मैं बातें कर लेता हूँ कुछ कुछ, उसमें दिखे है तो देख लेना आप, उसमें कहाँ दिक्कत पड़ गई, अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म
<clears throat> गीत गजलें सुनाने से क्या फायदा, गीत गजलें सुनाने से क्या फायदा, प्रेम के गुनगुनाने से क्या फायदा, ओ जिस पे मरते हो तुम वो है शादी-शुदा, जिस पे मरते हो तुम वो है शादी-शुदा, फिर उधर आने जाने से क्या फायदा, फिर उधर आने जाने से क्या फायदा।
अच्छा, वाह वाह
बहुत अच्छे लोग हैं यार यहाँ के,
वाह वाह
आप तो बहुत बारीक बात को पकड़ लेते हो यार। और मुझे जी जी मुझे तो मुझे तो आपके मतलब के नजर आए थे, पर आपने मेरे बता दिया कि कोई क्या फर्क है। <laughs> कह रहा आप मेरे मुझ में कोई अंतर तो होता ही नहीं है। सुनिएगा सर, बात जहाँ से छोड़िए ना, विचित्र ने वहीं से शुरू करता हूँ मैं, सुनिएगा। जिस जमी पर लिया है रे तुमने जन्म,
वाह वाह
जिस जमी पर लिया है रे तुमने जन्म, फिर बोल वंदे मातरम काहे की शर्म, फिर बोल वंदे मातरम काहे की शर्म, फिर बोल वंदे मातरम काहे की शर्म, अरे गा यार गा वंदे मातरम गा,
वाह वाह, काहे की शर्म।
अरे गा यार गा वंदे मातरम गा। बहुत बारीक पंक्ति है, बुद्धिमान लोगों को समझ आती है। जिस जमी पर लिया है रे तुमने जन्म, फिर बोल वंदे मातरम काहे की शर्म।
हाँ। वाह वाह।
अरे गा यार गा वंदे मातरम गा, जब धरा ही नहीं हो तो काहे का धर्म, जब धरा ही नहीं हो तो काहे का धर्म, जब धरा ही नहीं हो तो काहे का धर्म।
हाँ। हम्म।
अरे गीत वंदे मातरम से भाग जग गए।
हाँ।
कुछ लोग कहते हैं देश को हमने आजाद कराया, अरे किसी ने नहीं कराया, इसने कराया है। अरे गीत वंदे मातरम से भाग जग गए, अरे गीत वंदे मातरम से भाग जग गए, इसका दम खम देश से फिरंगी भग गए, इसका दम खम देश से फिरंगी भग गए।
हाँ।
शाला में गाया जाएगा अब वंदे मातरम, शाला में गाया जाएगा अब वंदे मातरम। यह बात कहने में सौ साल लग गए, यह बात कहने में सौ साल लग गए।
हाँ।
सौ साल हो गए साहब वंदे मातरम गीत को लिखे हुए, और आज तक उस पर फैसला प्रॉपर नहीं हो पाया है।
हम्म। वाह वाह।
तब मैं बात करता हूँ, सुनिएगा। ये कार्यक्रम कर रहे हैं हम, क्यों कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं कि हमारी हिफाजत के लिए सीमा पर खड़ा है। जब यहाँ हम ठिठुर रहे हैं उसका क्या हाल होता होगा। माइनस फोर्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर पर खड़ा है हमारा सिपाही, और उसकी बदौलत हम ये आयोजन कर रहे हैं। मैं उसको चार पंक्तियां दे रहा हूं साहब, उसके सम्मान में जो कुछ हो करते रहना। मैं इस वक्त, हाँ मैडम जी, चार पंक्तियां सुन लेना, सुनेगा। सरहद पे दे दी जान मगर आन जिंदा है,
हाँ वाह वाह।
सरहद पे दे दी जान मगर आन जिंदा है, मातृभूमि पे कुर्बान मगर शान जिंदा है, मातृभूमि पे कुर्बान मगर शान जिंदा है, मातृभूमि पे कुर्बान मगर शान जिंदा है।
जान। वाह वाह।
क्या कह रहा है वो शहीद? मर जाएंगे झुकने न देंगे भारती कसर, मर जाएंगे झुकने न देंगे भारती कसर, मर जाएंगे झुकने न देंगे भारती कसर, कुर्बानियों से मेरा हिंदुस्तान जिंदा है, कुर्बानियों से मेरा हिंदुस्तान जिंदा है, कुर्बानियों से मेरा हिंदुस्तान।
हाँ। वाह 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 वाह।
लेकिन हमारे सैनिक वहां खड़े क्यों हैं? क्योंकि हमारे दो पागल पड़ोसी हैं और वो यदा कदा वही करते रहते हैं हरकत।
हरकत।
और उनके हरकत करने से कभी उनकी बरकत नहीं हुई।
नहीं सही।
कंगाली में चल रहा है पट्टा, ऐसी हरकत के कारण उसकी बरकत नहीं हो रही है,
नहीं आ रही, सही बात
है ना सर? तो मैं उसको, उसको तमाचा मारता हूँ, शब्दों का तमाचा। आप तालियों के तमाचे उसके गाल पे मार देना।
हाँ।
पंक्तियां निवेदन करता हूँ, सुनिएगा। मैं, मेरे, मेरे समझाने का स्टाइल ये भी है।
हाँ।
सब लोग अपनी आबरू उछालते नहीं, सब लोग अपनी आबरू उछालते नहीं, क्यों घर से तुम भेड़िए निकालते नहीं, क्यों घर से तुम भेड़िए निकालते नहीं, क्यों घर से तुम भेड़िए निकालते नहीं, गैरों के टुकड़ों पे जिनकी जिंदगी पले, गैरों के टुकड़ों पे जिंदगी जिंदगी पले, ऐसे लोग ही अपने घर में कुत्ते पालते नहीं, ऐसे लोग ही अपने घर में कुत्ते पालते नहीं, ऐसे लोग ही अपने घर में कुत्ते पालते नहीं।
हाँ, वाह वाह। वाह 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 वाह। वाह वाह। हाँ हाँ। वाह। कुत्ते पालते नहीं।
लोग बाग, अरे साहब मैं ये कह रहा हूँ, लोग बाग कहते हैं कि साहब ये, ये, ये लड़कियाँ जो है क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है। मैं कह रहा हूँ वो सही कर रही है जो भी कर रही है। लड़कियां जो भी कर रही है सही कर रही है कि लड़कियां ये प्यार में क्यों भाग रही है? मैंने कहा ठीक है, भागना चाहिए, लड़कियों को प्यार में करना चाहिए, प्यार में भागना चाहिए, लेकिन जब प्यार में पवित्रता होनी चाहिए जब तो भागने में भागना है यार।
वाह वाह।
अगर समर्पण करके भागे तो काहे का भागना है? मैं अभी बताता हूँ आपको, मैं अभी बताता हूँ, मैं उदाहरण दे रहा हूँ। हमारे देश की चार लड़कियों ने प्यार किया। प्यार करना गुनाह थोड़ी है, प्यार करना गुनाह नहीं है। चार लड़कियों ने प्यार किया और प्यार करने के बाद वो लड़कियां लड़कियां नहीं रही साहब, देवियां हो गई, जिनको पूजता है हिंदुस्तान। मैं उन चार लड़कियों का नाम बता रहा हूं। हम्म।
हम्म।
हे प्यार राधा का बेनजीर देश में। बेनजीर का मतलब कहते हैं जिसके मुकाबले में दूसरा ना हो।
हम्म, था प्यार राधा का।
हे प्यार राधा का बेनजीर देश में, हे प्यार राधा का बेनजीर देश में, सावित्री है सत्यवान की तकदीर देश में, सावित्री है सत्यवान की तकदीर देश में, शाकुंतलम का प्यार उपकार हिंद पर।
हम्म। जय हो। शकुंतला का।
शकुंतला ने प्यार किया और भरत पैदा हुआ, उसका नाम भारत।
दुष्यंत कुमार से भारत।
शाकुंतलम का प्यार उपकार हिंद पर, शाकुंतलम का प्यार उपकार हिंद पर, मीरा ही गई है स्वर्ग सशरीर देश में, मीरा ही गई है स्वर्ग सशरीर देश में, मीरा ही गई है स्वर्ग सशरीर देश में।
वाह वाह।
एक कवि लोग विराजे हुए हैं, मैं उनकी भी बात करता हूँ।
हम्म।
अरे साहब, अमेरिका सरी का दादा,
हम्म।
दादा है दादा, वो घबराता है हिंदुस्तान के मारे।
दादा, हम्म।
अब वहाँ से कहता है अपने छोरों से, वहाँ का प्रधान राष्ट्रपति, फड़ो सालों फड़ो, वरना हिंदुस्तान का टैलेंट आ जाएगा ना तो सारी नौकरियां ले जाएगा। घबराता है वो। मैं सोचा मैं टैलेंट कहाँ से आया? मैं तो मैं, मैं खोजी कवि हूँ साहब, खोज करता हूँ, तलाश करता हूँ, जब जाके मुझे नजर आया कि टैलेंट कहाँ से आया। मैं चार पंक्ति अर्ज कर रहा हूँ, सुनिएगा।
स्वागत है, स्वागत है।
आर्यभट्ट भास्कर का बीज खाद देश में, आर्यभट्ट भास्कर का बीज खाद देश में, आर्यभट्ट भास्कर का बीज खाद देश में, राम कृष्ण महावीर की औलाद देश में, राम कृष्ण महावीर की औलाद देश में, राम कृष्ण महावीर।
हाँ, वाह वाह
वाल्मीकि वेद व्यास वंश कालिदास के, वाल्मीकि वेद व्यास वंश कालिदास के, राणा शिवा सांगा का है फौलाद देश में, राणा शिवा सांगा का है फौलाद देश में।
वाह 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 वाह।
मैं एक छोटी सी कविता सुना करके मोक्ष को प्राप्त करता हूँ। बहुत अच्छे लोग आ गए, मैं ज़्यादा समय ले जाऊंगा तो फिर ये कहेंगे यार इस सारा खा गया समय। मैं चार पंक्ति एक सुनेगा साहब। मैं, मैं धर्म की बात करता हूँ, धार्मिक बात करता हूँ, मैं अधार्मिक कहता ही नहीं, कभी नहीं रहा। लीजिए साहब, यूँ कहते हैं स्वर्ग में तीन प्रकार के देवता हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश। जैसे किसी देश की सरकार चलती है, स्वर्ग की सरकार भी उन्हीं से चलती है। यूँ कहते हैं कि ब्रह्मा विष्णु महेश तीन प्रकार के देवता हैं, वो स, वो संसार की सरकार को चलाते हैं, स्वर्ग में विराजमान है। अब वहाँ क्या होता है कि सबके पास अलग-अलग डिपार्टमेंट बटे हुए हैं। भगवान विष्णु के पास खाद्य मंत्रालय है, वो पालनहार है, हमारा सबका लाल, हाँ, लालन पालन करते हैं, वो, वो उनके पास खाद्य मंत्रालय है। एक दूसरे भगवान हैं शंकर भगवान, वो सभी लोगों का भला करते हैं, कल्याण करते हैं।
हम्म।
वो तो दुष्ट को भी आशीर्वाद दे देते हैं।
हम्म।
इतने भोले हैं, इतने भोले हैं। उनके पास है समाज कल्याण मंत्रालय।
अच्छा।
एक तीसरे प्रकार के देवता हैं ब्रह्मा जी, वो निर्माण का काम करते हैं।
हम्म।
उनके पास है पीडब्ल्यूडी, सार्वजनिक निर्माण विभाग।
हम्म।
मैं निवेदन करना चाहता हूं कि वे क्या-क्या बातें कर रहे हैं, आ, किस, किस प्रकार चल रही है संसार की सरकार।
हाँ। हाँ। ब्रह्मा विष्णु महेश।
मैं वहाँ गया, आओ आप मेरे साथ भी स्वर्ग का सफर करिए, सुनेगा।
वाह वाह।
एक बार भगवान विष्णु ने ब्रह्मा जी से फरमाया, एक बार भगवान विष्णु ने ब्रह्मा जी से फरमाया, आदमी बनाने का हुनर आपको अब तक नहीं आया। एक बार भगवान विष्णु ने ब्रह्मा जी से फरमाया, आदमी बनाने का हुनर आपको अब तक नहीं आया, बहुत ज्यादा जल्दबाजी कर रहे हो, बेहुदे बेसैप और बेढंगे आदमी गढ़ रहे हो।
वाह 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 वाह।
बहुत ज्यादा जल्दबाजी कर रहे हो, बेहुदे बेसैप और बेढंगे आदमी गढ़ रहे हो। ब्रह्मा जी बोले, भगवान बूढ़े हाथों में कहाँ इतना दम है, डिमांड ज्यादा है, प्रोडक्शन कम है।
वाह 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 भैया वाह, बहुत बढ़िया।
मैं बीच बीच में अंग्रेजी शब्दों का इस्तेमाल कर लेता हूँ ताकि ये आप, आपको यूँ लगे कि मैं पढ़ा लिखा हूँ, इन बाकी कवियों की तरह नहीं हूँ। ब्रह्मा जी बोले, भगवान बूढ़े हाथों में कहाँ इतना दम है, डिमांड ज्यादा है, प्रोडक्शन कम है। आदमी बनाने के सबसे ज्यादा ऑर्डर हिंदुस्तान से आ रहे हैं।
अच्छा।
हम चीन की बराबरी करने के उस पर रेस में हैं। आदमी बनाने के सबसे ज्यादा ऑर्डर हिंदुस्तान से आ रहे हैं, मुझसे आदमी बन नहीं पा रहे हैं, इसलिए हिंदुस्तान के लिए आदमी ठेके पर बनवाए जा रहे हैं।
वाह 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 वाह।
इसलिए हिंदुस्तान के लिए आदमी ठेके पर बनवाए जा रहे हैं। अब ठेके का काम तो ऐसे ही होता है ना भगवान, ठेके का काम तो ऐसे ही होता है ना भगवान, किसी के गारा ज्यादा है, किसी के आधा है, किसी के आधे में भी बाधा है।
हम्म। वाह वाह।
किसी के गारा ज्यादा है, किसी के आधा है, किसी के आधे में भी बाधा है। ठेकेदार भी हिंदुस्तान से आए हैं। हमारी कार्य पद्धति ऐसी है ना, ठेकेदार भी हिंदुस्तान से आए हैं क्योंकि टेंडर में उन्हीं के रेट सबसे कम पाए हैं।
हम्म। वाह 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 वाह।
आदमी बनाने के लिए जो मिट्टी मंगाई थी, आदमी बनाने के लिए जो मिट्टी मंगाई थी उसमें जमकर कमीशन खाई थी।
अच्छा।
आदमी बनाने के लिए जो मिट्टी मंगाई थी उसमें जमकर कमीशन खाई थी। पीली और बुरबुरी की जगह काली और दोमट लगाई थी।
हम्म।
कम वक्त कामचोर ठेकेदारों को सुध नहीं आई, कम वक्त कामचोर ठेकेदारों को सुध नहीं आई। कुछ लोगों के दिमाग में नैतिकता की नस नहीं लगाई। पंक्तियां दे रहा हूं साहब, आपको गौर करने की पंक्तियां हैं।
हम्म।
कम वक्त कामचोर ठेकेदारों को सुध नहीं आई, कुछ लोगों के दिमाग में नैतिकता की नस नहीं लगाई, वही लोग देश की नैया के खेता हो गए, जिनमें नैतिकता नहीं थी वो नेता हो गए।
वाह वाह।
कम वक्त काम चोर ठेकेदारों को सुध नहीं आई, कुछ लोगों के दिमाग में नैतिकता की नस नहीं लगाई, वही लोग देश की नैया के खेता हो गए, जिनमें नैतिकता नहीं थी वो नेता हो गए। खूब कमाते हैं फिर भी भूखे ही सो जाते हैं।
वाह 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 वाह।
खूब कमाते हैं फिर भी भूखे ही सो जाते हैं।
फिर भी
पंक्तियां सुनेगा।
हम्म।
खूब कमाते हैं फिर भी भूखे ही सो जाते हैं, क्योंकि ठेके पर बने लोग हर शाम ठेके पर जाते हैं।
अच्छा, बढ़िया है।
खूब कमाते हैं फिर भी भूखे ही सो जाते हैं, क्योंकि ठेके पर बने लोग हर शाम ठेके पर जाते हैं। पूरी कविता का सार दो पंक्तियों में ले जाना, ले जाना और इन सारी कविता को यहीं छोड़ देना, दो पंक्तियां अपने साथ ले जाना।
हम्म।
निवेदन करना चाहता हूँ, सुनिएगा। जांच में पाया कि लोगों के रक्त में एक तत्व लवण नहीं है।
अच्छा।
जांच में पाया कि लोगों के रक्त में एक तत्व लवण नहीं है।
हाँ।
अंधे माँ बाप तो बहुत हैं मगर कोई श्रवण नहीं है। अंधे माँ बाप तो बहुत है मगर कोई श्रवण नहीं है।
वाह वाह।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।